वेलकम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल एग्जाम तक में। दोस्तों, अगर आप भी यूपी मेट्रो की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए यह वीडियो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Lmrc के मेंटेनर इलेक्ट्रॉनिक ट्रेड का क्वेश्चन पेपर। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेंटेनर एस एन टी। यह पेपर 16 मार्च 2016 को कंडक्ट किया गया था। फर्स्ट पाली का क्वेश्चन पेपर है। 10 बजे से 12 बजे तक ये एग्ज़ाम हुआ था। इसमें जो है टोटल 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें 75 क्वेश्चन टेक्निकल के और 25 क्वेश्चन जो है नॉन टेक्निकल के पूछे जाते हैं। तो आज के वीडियो में हम टेक्निकल के क्वेश्चन को देखेंगे। उससे पहले जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और यहाँ पर जो है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, कई दिनों से जो है डिमांड आ रही थी। तो फर्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो यहाँ पर पूछा गया है ओलेड टीवी डिस्प्ले में एनोड के रूप में किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? तो करेक्ट आंसर है इंडियम टिन ऑक्साइड का यहाँ पर यूज किया जाता है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर वन। तो दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है मेंस पावर ऑटो और बैटरी एलिमिनेटर वर्गीकरण है ट्रांसफार्मर का जिनका आधार है। तो यानी कि यूजेज इसका जो है करेक्ट आंसर था। तीसरा क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन आप देख सकते हैं क्या पूछा गया है, what is the percentage of sulphuric acid in electrolyte used in lead acid battery. तो लेड एसिड बैटरी में सल्फ्यूरिक का यूज किया जाता है तो इलेक्ट्रोलाइट के रूप में, तो ये कितने परसेंट होता है? ट्वेंटी सेवन परसेंट होता है। तो correct answer option number four था। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर फोर पूछा गया, what is the current rating of the cartridge fuse used for domestic wiring, यानी कि घरेलू घरेलू वायरिंग में कार्ट्रिज फ्यूज का यूज किया जाता है, तो ये कितने एम्पियर के करंट के लिए किया जा सकता है? तो ये 1250 एम्पियर के लिए किया जाता है। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर यहाँ पर वन। और यहाँ पर पांचवा क्वेश्चन पूछा गया था, what is the full form of the abbreviation PPM. PPM का जो है पूरा नाम पूछा गया था, पल्स पोजीशन मॉड्यूलेशन जो है इसका करेक्ट आंसर था यहाँ पर ऑप्शन नंबर थ्री टू। अगला क्वेश्चन तो पूछा गया था, पावर ट्रांजिस्टर का कौन सा हिस्सा जो है हीट सिंक से जुड़ा होता है? तो ये कौन सा होता है? संग्राहक हीट सिंक से जुड़ा होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है।
तो अगला क्वेश्चन था, प्रतिरोधक के अंतर्राष्ट्रीय कोड के अनुसार वैज्ञानिक बैंड का प्रतिनिधित्व करने वाली संख्या कौन सी है? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर है सेवन। क्वेश्चन नंबर आठवां यहाँ पर पूछा गया है, एक ट्रांजिस्टर है, एक ट्रांजिस्टर क्या होता है? उच्च धारा उपकरण होता है, कम धारा उपकरण, कम धारा और कम वोल्टेज उपकरण या उच्च वोल्टेज उपकरण। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर है ये उच्च धारा उपकरण होता है। क्वेश्चन नंबर नौ यहाँ पर पूछा गया है, इन्वर्टर सर्किट विशेष रूप से तैयार किया जाता है डैश में बदलने के लिए, यानी कि इन्वर्टर का उपयोग जो है किसमें किया जाता है? तो इन्वर्टर का उपयोग जो है डीसी वोल्टेज को एसी वोल्टेज में बदलने के लिए किया जाता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर टेन पूछा गया है, कौन सा मॉड्यूलेशन टीवी प्रसारण में वीडियो संकेत के लिए किया जाता है? तो कौन सा मॉड्यूलेशन जो है टीवी प्रसारण में वीडियो संकेत के लिए किया जाता है? तो ये मॉड्यूलेशन होता है फ्रिक्वेंसी मॉड्यूलेशन। यहाँ पर करेक्ट आंसर है option number three. Question number यहाँ पर ग्यारह है, कौन सी अभिनत विधि का प्रयोग रैखिक प्रवर्धन के लिए नहीं होता है? तो करेक्ट आंसर है बेस ट्रांजिस्टर रजिस्टर्ड अभिनत विधि। क्वेश्चन नंबर बारह यहाँ पर पूछा गया है, ट्रांसफार्मर कोर के निर्माण में प्रयुक्त सामग्री होती है। ट्रांसफार्मर के कोर के निर्माण में किस सामग्री का यूज किया जाता है? तो यहाँ पर जो है कॉपर का यूज किया जाता है। करेक्ट आंसर है option number one. What is the range of output voltage of regulator I C L M तीन सौ सत्रह? तो ये वन पॉइंट टू वोल्ट से बत्तीस वोल्ट तक होती है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर चौदह नंबर का पूछा गया है, दशमलव संख्या चौबीस का द्विधारी तुल्यमान है, यानी कि चौबीस को बाइनरी नंबर में आपको बदलना था, तो करेक्ट आंसर आएगा option number second. Question number पंद्रह है, आधा योजक निम्न में से किस में से बन सकता है? तो करेक्ट आंसर है एक एंड गेट और एक एक्सोर गेट से ये बनाया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर सोलह, ट्रांजिस्टर संचालित होता है। ट्रांजिस्टर जो है किसके द्वारा संचालित होता है? वोल्टेज के द्वारा, करंट के द्वारा, फ्रिक्वेंसी के द्वारा या बिजली के द्वारा? करेक्ट आंसर है धारा के द्वारा ये संचालित होता है।
What is the efficiency of the linear power supply? तो लाइनर पावर सप्लाई की दक्षता पूछी गई है, तो ये होती है 30 से 40% होती है। एक ट्रांसफार्मर में कौन सी वाइंडिंग में घुमावों की संख्या जो है अधिक होती है? तो लपेटों की संख्या जो है किसमें अधिक होती है यह पूछा गया है। माध्यमिक वाइंडिंग, प्राथमिक winding, high voltage winding, low voltage winding. माध्यमिक वाइंडिंग को जो है द्वितीयक वाइंडिंग भी कहते हैं और यहाँ पर करेक्ट आंसर दिया गया है हाई वोल्टेज वाइंडिंग। अगला क्वेश्चन है, जब शुद्ध अर्धचालक को गर्म किया जाता है तो प्रतिरोध का मान क्या हो जाता है? जब शुद्ध अर्धचालक को गर्म किया जाता है तो प्रतिरोध का मान क्या हो जाता है? घट जाता है। करेक्ट आंसर है option number second. Question number 20 पूछा गया है, सिलिकॉन जंक्शन की बाधा क्षमता जो है लगभग कितनी होती है? तो 0.7 होती है। यहाँ पर आपको बता दें 2016 का जो पेपर आया था थोड़ा सा सिंपल था, लेकिन 2018 का पेपर यहाँ पर हुआ था वो काफ़ी ज़्यादा टफ है। तो 2018 का भी पेपर अपलोड किया जाएगा अगर आप कमेंट करेंगे तो। क्वेश्चन नंबर 21 है, एक सर्किट में ट्रांजिस्टर जोड़ने के लिए आवश्यक टर्मिनल होते हैं। तो यहाँ पर जो है कितने टर्मिनल होते हैं? 3 टर्मिनल होते हैं। ट्रांजिस्टर और हीट सिंक के बीच बिजली का इंसुलेशन बनाए रखने के लिए सामग्री का उपयोग किया जाता है। किस सामग्री का यूज किया जाता है यहाँ पर? अभ्रक का यूज किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 23, ऋणात्मक फीडबैक और अधिक प्रभावी हो जाती है जब लूप गेन, जब लूप गेन का मान कितना होता है? उच्च होता है। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड। अगला क्वेश्चन है, कौन सा डायोड विपरीत अभिनत में जो भी धारा को अनुमति देता है? कौन सा डायोड होता है? जेनर डायोड होता है, यानी कि इससे जो है रिवर्स बायस में चलने वाला डायोड जो है कौन सा होता है? जेनर डायोड जो है उल्टी दिशा में चलने वाला डायोड जो है कौन सा होता है? जेनर डायोड। अगला है, कौन सी डिवाइस में उच्चतम धारा और वोल्टेज रेटिंग होती है? तो कौन सी डिवाइस में उच्चतम धारा और वोल्टेज रेटिंग होती है? तो ये होती है आईजीबीटी में।
S M P S transformer में किस प्रकार के कोर का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पर फेराइट सिरेमिक कोर का यूज किया जाता है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री। इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में बिजली की हानि का संबंध जो है किस पैरामीटर से होता है? तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड। अगला है, भारत में टीवी प्रसारण के लिए बैंडविड्थ का उपयोग क्या है? तो यहाँ पर जो है सेवन एम एच जेड का यूज किया जाता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है उनतीस नंबर का, डी एस ओ का कौन सा हिस्सा इनपुट सिग्नल वोल्टेज के संसाधित डेटा को संग्रहित करने में किया जाता है, करता है? तो करेक्ट आंसर है मेमोरी। कम, कंप्यूटर को इंटरफेस करने के लिए यूएसबी 3.0 की डेटा ट्रांसमिशन गति जो है कितनी होती है? तो ये 625 एमबीपीएस होती है। अगला है PCI express audio video computer में किस प्रकार के कनेक्टर का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पर जो है सिक्स पिन कनेक्टर का यूज किया जाता है, छः पिन कनेक्टर का यहाँ पर यूज किया जाता है। डिश एंटीना का कौन सा अनुभाग सिग्नल प्राप्त करता है? तो ये कौन सा होता है? Low noise block. अगला है ओलेड, ओलेड का पूरा नाम पूछा गया है, ऑर्गेनिक लाइट इमिटिंग डायोड जो है इसका पूरा नाम होता है। टीवी रिसीवर में ऊर्ध्वाधर स्वीप सर्किट द्वारा एक सेकंड में कितने विषम क्षेत्रों को स्कैन किया जाता है? तो यहाँ पर 25। अगला है पी ए एल का जो है पूर्ण रूप पूछा गया है, तो पी ए एल का पूर्ण रूप होता है फेज अल्टरनेटिंग लाइन, इसका पूरा नाम होता है। तो फ्रेंड आज के लिए बस इतना ही। आज के वीडियो में थर्टी फाइव क्वेश्चन थे और अगले वीडियो में इसके सेकंड पार्ट में फोर्टी, फोर्टी क्वेश्चन आएंगे, तो आपका जो है टेक्निकल का पचहत्तर क्वेश्चन जो है कंप्लीट हो जाएगा। तो उम्मीद है आपने जो है सारे क्वेश्चन देखे होंगे, तो वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा और कमेंट करके बताइए कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। Thanks for watching this video.